अस्सलाम वालेकुम and welcome to Ease Learning. आज हम Oxford Progressive English book eight का यूनिट नंबर सिक्स करेंगे फूड, जिसका आज का हमारा न्यू टॉपिक है the best soup in the world. तो चलिए अपनी वीडियो को कंटिन्यू करते हैं, इसकी ट्रांसलेशन करते हैं। सुबह के वक्त सात बजे ठंडी हवा हिनोई के पुराने इलाके में, जहाँ दुनिया का बेहतरीन नाश्ता ढूंढना मुश्किल नहीं था। आपको बस उस दरवाज़े पे यानी उस एंट्रेंस में नज़र रखनी है जहाँ से स्टीम निकल रही हो और लोगों का झुरमट हो यानी क्राउड ऑफ पीपल वहाँ पर मौजूद हो, जो लंबी स्टूल पर बैठे हों। जब आप लंबी स्टूल पर बैठते हो तो आपके नीचे से पाँव लटक रहे होते हैं और एंकल्स आपके नज़र आ रहे होते हैं। ये सारी निशानियाँ एक ऐसी जगह की हैं जहाँ फ़ा नूडल सूप मिलता है। फ़ा क्या है? फ़ा एक सूप है जो कि बीफ स्टॉक से बनाया जाता है और उसमें स्पाइसेस डाले जाते हैं और उसमें नूडल्स डाले जाते हैं। इसके अलावा इसमें पतले स्लाइसेस बीफ और चिकन के भी डाले जाते हैं। इसकी खुशबू फॉग के ज़रिए हम तक पहुंचती है। इसकी खुशबू का साइन ये बैनर है यानी निशानी होती है जो कि एक बड़े कॉल्डोर सूप के पॉट से आ रही होती है। कॉल्डोर क्या है? एक तरह का मेटल पॉट है, ठीक है, जिसमें सूप रखा जाता है और यही तरीका होता है कस्टमर को अपनी तरफ लाने का, यानी इससे खुशबू आए और वो सूप पीने की डिमांड करे। ये खुशबू हमारी कौमी पहचान है जिसे हम ओन करते हैं। ऑब्सेशन मीन्स ये हमारी मिल्कियत है, यानी हमें प्राउड है कि ये हमारे यहाँ मिलता है। फ़ा एक ब्रेकफास्ट से ज़्यादा है। नॉर्थ वियतनाम के लोगों के लिए ये दुनिया का बेहतरीन सूप है और हमारे मुल्क की रूह है। यहाँ वेफ्ट्स का मतलब है gentle movement of air. Paragraph number two में बात हो रही है, मैं फ़ा के लिए यानी सूप पीने के लिए जल्दी उठ गया। हालांकि हर हिनोई के रहने वालों के लिए फ़ा एक बेहतरीन जगह है, लेकिन सबसे बेहतरीन एडवाइस ये है कि जहाँ ज़्यादा लोग इकट्ठे हों, किसी स्टॉल को घेरे हुए हों, इसका मतलब वहाँ पे सूप अच्छा मिलता है। और ये जगह कहाँ थी? शहर के मेडविल यानी बीच में मर्चेंट्स की जगह थी, यानी जहाँ ताजर लोग काम करते हैं वहाँ पर, जहाँ मुझे मूवेबल यानी पोर्टेबल रेस्टोरेंट नज़र आया। जो आजकल आप देखते हो एक जगह से दूसरी जगह मूव करने वाले रेस्टोरेंट्स होते हैं जो वैन्स में बने हुए होते हैं या रिक्शा में बने हुए होते हैं, ठीक है। इसने इसे बंद दुकान के बाहर खड़ा किया था। ये उसे एक लड़की चला रही थी, जो जो शॉप बंद थी उसके बाहर उसने अपने रेस्टोरेंट को खड़ा किया था, अपने मूवेबल रेस्टोरेंट को उसने वहाँ पे खड़ा किया। और इसके आसपास बहुत सारे कस्टमर्स थे। इनमें से हर एक जो है वो प्लास्टिक स्टूल पे बैठा हुआ था, जैसे कि छोटे बच्चे स्टूल्स पे बैठे होते हैं, बिल्कुल ऐसा लग रहा था। और इसके पीछे कुछ लोग खड़े हुए इंतज़ार कर रहे थे अपनी बारी का। और उनके करीब जो है मोटर स्कूटर्स थी जो होवरिंग यानी वेट कर रही थी खाना ले जाने के लिए, यानी घर पे ले जाने के लिए वेट कर रही थी टेक अवे के लिए। थाओ वैन सूप के सेंटर में दो बड़े सॉसर शेप की लकड़ी से बनी हुई यानी स्टिक से बनी हुई, विकर कहते हैं स्टिक से बनी हुई बास्केट थी। वो उसे कॉलर और शोल्डर पर लटकाते हुए गलियों से गुजरती थी हर सुबह सूरज निकलने से पहले। और एक बास्केट में सूप का मेटल पॉट होता था यानी कॉल्ड्रोन, जिससे बबल्स निकल रहे होते थे, जो कोल से चलने वाले चूल्हे पर रखा होता था।
एक छोटा पॉट इस कॉल्ड्रॉन के अंदर रखा होता था, यानी इस कॉल्ड्रॉन में बबल तो निकल रहे होते हैं, लेकिन एक और छोटा पॉट इसके अंदर डाल दिया जाता था सेंटर में, जिसमें उबला हुआ पानी होता था। इस स्टोव का नाम फा पड़ गया था। इस लफ्ज़ को फू कह के पुकारते थे, जिसका फ्रेंच में मतलब फायर है। इसी वैन में एक बास्केट थी जिसमें सामान पड़ा था, जिसमें बहुत सारा धनिया, पुदीना, हरी प्याज, हैंग कहते हैं लंबाई में ताज़ा चावल से बने हुए नूडल्स रखे होते थे, जैसे सफ़ेद मार्बल हो। बॉल्स में बीफ रखा होता था, बाउल्स में जैसे बीफ पकता है, जब बीफ को पकाया जाता है तो वो सिल्वर रंग का हो जाता है। गाय के शोल्डर से निकले हुए थे ये जो बीफ था, ये बोटियाँ जो थी वो गाय के शोल्डर से निकली हुई थी, जो गाय का पोर्शन होता है शोल्डर्स का, उसमें से निकाली गई थी और लंबे लंबे रेशेदार थी, जिससे यखनी स्टॉक में डाला जाता है तो स्टॉक में क्या आ जाता है, जायका आता है। दूसरे में छोटे खुशनुमा फिले यानी बोनलेस बोटियाँ थी, यानी उसमें हड्डियाँ बिल्कुल भी नहीं थी, जिसे टाई कहते हैं। ये लफ्ज़ जो वेस्टर्नर्स फ़ख्र से इस्तेमाल करते हैं, टाई वर्ड जो है ये वेस्टर्नर्स बहुत खुशी खुशी इस्तेमाल करते हैं, उनको बहुत प्राउड होता है कि भाई हमारे पास बोनलेस बोटी हम खा रहे हैं, और ये बहुत एक्सपेंसिव भी होता है। ख़ुद को ऑर्डर देना फा बोटाई, जिसमें रॉ यानी कच्चा गोश्त हो, सूप नूडल्स हों, स्ट्रीट स्टॉल पर मकामी लोगों को हंसाता है, यानी ये इस तरह से आवाज़ें देना, ऑर्डर देना जो है वहाँ के जो मकामी लोग होते हैं वो इस बात पर हंसते हैं। थाओ वैन में ऐसा लग रहा था जैसे कि कोई एक्सरसाइज हो रही है, क्योंकि दो बास्केट थी, कभी एक उठाई जाती थी तो कभी दूसरी। जहाँ एक छोटी सी सर्विंग टेबल थी बिल्कुल उस लड़की के सामने जो सर्व कर रही थी। वहाँ पर प्लास्टिक बाउल रखा हुआ था, चाइना स्पून्स थी, क्योंकि मेटल स्पून इस्तेमाल नहीं होती हैं, ठीक है, वो नहीं होती हैं उसमें। और सीजनिंग में यानी ऊपर से क्या डाला जाता है उनके ऊपर, जो सूप होता है उसके ऊपर लेमन डाला जाता है, रेड चिली डाली जाती है, पिसी हुई मिर्चें डाली जाती हैं और चिली केचप, जिसमें खट्टी यानी फर्मेंटल फ़िश सॉस डाली जाती है। फर्मेंटल कहते हैं किसी चीज़ को, जैसे सेब का सिरका होता है ना, तो सेब को थोड़ी देर रखते हैं ना पानी में उस सिरका डाल के, तो उसमें से एक जायका निकलता है, तो उसको फर्मेंटेड कहते हैं, ठीक है। लेकिन उसमें फंगस वगैरह नहीं होना चाहिए, उसको एहतियात से बनाया जाता है। फर्मेंटेड बेसिकली इसको कहा जाता है, समझ लें आप। इसमें थोड़ी सी सिट्रस यानी खटास आती है। इन सारे अज्जा को और कुकिंग सिस्टम को अरेंज किया हुआ था बहुत अच्छे तरीके से। चूल्हा इसके लेफ़्ट पर था, बाउल प्याले में नूडल्स, गोश्त और हर्ब्स राइट साइड पर पड़ी हुई थी। ये तेज़ जेट पायलट की तरह काम कर रही थी, जो कि अपने कंपार्टमेंट में बैठा होता है, यानी जेट प्लेन जो पायलट उड़ा रहा होता है ना, वो कितना फास्ट उड़ा रहा होता है, बिज़ी होता है, इसी तरह वो भी बहुत बिज़ी थी। अपने सीट पर वो सर्व कर रही थी तकरीबन हंड्रेड बॉल्स नूडल्स के, और ब्रॉथ यानी सूप को कहते हैं, ब्रॉथ यहाँ पे किसको कहते हैं, सूप को, यानी सूप किसका था, वो मीट से बना हुआ था। नौ बजने से पहले वो ऐसा तैयार कर लेती है, जो कि ऐसा लगता था कि हर दो मिनट बाद एक तैयार हो जाता था, एक बाउल वो तैयार कर लेती थी हर दो मिनट बाद। होप आपको अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो काइंडली लाइक करिए, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।